आज हम पढ़ने वाले हैं बजी वैंजगों का भाग डिवजन आफ अलजब्रीक अश्प्रेशंस ये छोटे-छोटे रूप से हम लोग आगे बढ़ेंगे इसमें पहला है एक पदी वैंजग का एक पदी वैंजग से भाग अंग्रेजी में जिसे हम बोल सकते हैं डिवजन मतलब जिससे भाग देंगे वह भी एक पदी वेंजक होगा अर्थात भाजक एक उधारन ले लेते हैं और उस उधारन के अधार पर हम उस सवाल को हल करके देखते हैं यह पहला सवाल है रिन 15x की घाद 3y की घाद 2z भागीत रिन 5x की घाद 2yz हम बोल सकते हैं माइनस 15x to the power 3 y to the power 2 y square z divided by minus 5x square yz जब हम इसे भाग देते हैं तो जिसको भाग देना है वो उपर रहेगा और जिससे भाग देना है जो भाजक है वो नीचे रहेगा हम उसको बटे की रूप में लिख लेते हैं अब गुलांक है गुलांक को तो वैसी रखेंगे जैसा काटते बनेगा अपन काट लेंगे जैसा अपन समाने संख्याओं क काठते हैं बाकि को हम गुणन खंड के रूप में विल्कुल लिख लेते हैं अलाग-अलाग इसरिंपंद्रा गुणित एक्स गुणित एक्स चुंकि एक्स की सी हा तीन है फिर वाई की हाथ दो है तो वाई गुणित वाई गुणित जैड़ और फिर नीचे में रिंड पांच है तो अपने पांच को तो वैसी लिख लेंगे गुणित एकस की घाथ दो है मलाइस एकस स्कॉायर है तो एकस इंटु एकस हो जाएगा एकस गुणित एकस फिर वाई वाई टूदी पार वन एक प्रकार से वाई की घाथ एक बोल सकते हैं तो वाई अकेला रह जाएगा वाई अब इसी जैड की घाथ भी एक है तो जैड ही रह जाएगा इस तरगे से हम लिख सकते हैं अब अलग अलग हम सब को काट सकते हैं जैसे यह जैड है जैड से कट जाए से उनी कटेगा है यह क्रantu dook नीचे में कोई भी वेरिवल्ट नहीं कोई बी चरंती सीधियर तो पछी यह अब जो नंबर बचा सोट नंबर on a शेंडन रहें इससे कल देंगे अच्छो nutzen को है रेंद्र है वर ना पासमें या पंद्रा फाइब बचा है उसे नीचे लिख लेते हैं थ्री इंटू एक्स इंटू वाई तो जबी गुणा को लिखने के अपने को ज़रूत नहीं है अपने से अलग गला रखे थे अब उसको एक साथ कर जाते हैं थ्री एक्स वाई यह हम लोगों का आंसर हो जाएगा यह हमारा भागफल है तो यह था एक पदी वेंजक का एक पदी वेंजक से भाग इसका दूसरा ह है कि बहुपद को एक पदी वेंजक से कैसे भाग दिंगे हम उसे देख लेते हैं अब हम देख लेते हैं एक बहुपद का एक पदी वेंजक से भाग अर्थाथ इसके लिए भी एक उधान ले देते हैं एक सवाल ले लेते हैं और उस सवाल को हम लो हल करने की कोशिश करेंगे तो यह सवाल है इसका मतलब है कि इसमें जितने भी पद होंगे उन सभी पदो को 2M से आपको भाग देना है जैसा इसके पहले अपन किये थे बिल्कुल वैसी लेकिन इस सवाल में तीन अलग अलग एक पदी वेंजक हैं हमें एक प्रगार से बोल सकते हैं और वो सब मिलकर बहुपद बने हैं या त्रीपद बने हुए हैं तो इन तीनों को भाग देना है तो हम बारी बारी से इसको इसको फिर इसको भाग दें तो जब हमको ऐसा करना होता है तो जैसा इस समय लिखेते हैं इस पूरे को हमको भाग देना है तो हम लिख सकते हैं तो हम लिख सकते हैं तो हम लोग देख लेते हैं हम क्या शों अभी भी आप अलग-अलग कर लिजें इसको सोला गुनीत मटे दो गूलेत आं चार गूलेत रिंधर बेटे दोगूलेत आई हैं रिंब्रेट आप जैसा उस समय काटे थे अब देखे एक एक सवाल लगभग पीसली बार बनाया थे वैसा हो गया यह वैसी एक तीसरा, इसको ऐसी करते हैं, M को M से काड़ दिये, 2,8,16, नीचे में आगे हमारा 8 M, धन, यहां भी 1 M और M कट गया, 2,2 नी, 4, तो क्या बच रहा है, 2 N, यहां भी हम M को M से काड़ दिये, और 2 छक्के 12, यह बच रहा है 6 N की खाथ 2, तो यह हमारा यहां पर भागफल हो गया, जो त्रीपद के रूप में आपको दिख रहा है, त्रीपद था, भागफल में भी त्रीपद ही आया है, लेकिन यहां फिर से धान देनाली बात रहती है, कि कोई भी समान पद नहीं है, कोई भी सवजाती पद नहीं है, इसलिए आगे वो हल नहीं हो रहा है यहीं हमारा भागफल रहेगा अब इसका तीसरा है जो सायद सबसे महत्पून है कि एक भुपद को आप द्वीपत से कैसे भाग देते हैं कोई कि द्वीपत से भाग देना समाने तब ऐसा नहीं है जैसा हम अभी तक देख रहे हैं थोड़ा सा कठीन हो जाता है और बहुत ही महत्पून भी है